हेलो एनिमे लवर्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Anime Sansar में। दोस्तों आपकी ही डिमांड पे मैं आज आपके लिए जुजुत्सु काइसेन का सीजन वन का फुल वीडियो ले आया हूं। जुजुत्सु काइसेन के टोटल चौबीस एपिसोड्स इसी एक वीडियो में मैंने एक्सप्लेन कर रखे हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और ऐसे और एनिमे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। इस वीडियो का टारगेट मैं रखता हूँ ओनली थ्री हंड्रेड लाइक्स, और जो जो gojo फैंस हैं वो तो अभी वीडियो को लाइक करो और कमेंट में jjk का अपना फेवरेट कैरेक्टर भी मुझे बताना। तो अब बिना देरी के अपने इंट्रो के साथ कहानी में आगे बढ़ते हैं।
俺の死に
jujutsu Kaisen की शुरुआत होती है एक हाई स्कूल के लड़के yuji itadori से, और ये बंदा अपने स्कूल में कल्ट क्लब का हिस्सा था और ये वाला क्लब भूतिया एक्टिविटीज पर रिसर्च करने के लिए बनाया गया था। इसके साथ क्लब में इसके दो और मेंबर्स थे, सासाकी और युगीची, और ये आपस में मिलकर अनाप शनाप ऐसे भूतिया गेम खेलते रहते थे। मतलब अपने क्लब को लेके इनको कोई सीरियसनेस थी ही नहीं। और यूजी को उसके दादाजी ने पाल पोस के बड़ा किया था और इस टाइम पे वो हॉस्पिटल में एडमिट थे। उनकी हालत काफी खराब रहती थी और कभी भी खाली समय मिलते ही यूजी उनसे मिलने जाया करता था। लेकिन इस बात से उसके दादाजी खुश नहीं थे। वो उससे कहते थे कि वो उनके पीछे अपना समय बर्बाद ना करे, क्योंकि हर एक मर्द इस दुनिया को स्वैग के साथ ही अलविदा करना चाहता है। और हमें कहानी में ये भी पता चलता है कि उसके दादाजी के ना ही कोई दोस्त है और ना ही रिश्तेदार जो कि उसके आखिरी समय में उनके साथ हो। और इस दुनिया को छोड़ने से पहले वो यूजी को एक इम्पोर्टेंट मैसेज देते हैं, वो ये कि वो अपनी ताकत की मदद से इस दुनिया में सारे बेबस लोगों की मदद करे, जितना हो सके उतना मदद करने की कोशिश करे, क्योंकि वो उनकी तरह अकेला ना मरे। और इसी मैसेज को देने के बाद उनकी डेथ हो जाती है। यूजी को इस बात का ज्यादा बुरा नहीं लगा क्योंकि वो पहले से ही इसके लिए तैयार था। फिर वहीं पे थोड़ी देर बाद यूजी से मिलने एक जुजुत्सु सॉसरर आता है। जुजुत्सु सॉसरर्स वो होते हैं जो कि कर्स्ड एनर्जी पर काबू पाते हैं, और ये कर्स्ड एनर्जी लोगों के नेगेटिव इमोशन से पैदा होती है, जैसे क्रोध, डर, मोह, माया, ये सब, और शापित आत्माएं भी। और इस जुजुत्सु सॉसरर का नाम था megumi फुशिगुरो। megumi एक कर्स्ड ऑब्जेक्ट की तलाश में निकला था और उसके हिसाब से ये कर्स्ड ऑब्जेक्ट यूजी के पास है। अभी के हजारों साल पहले रोमन साकुना नाम का एक इविल सॉसरर हुआ करता था और ये सबसे शक्तिशाली था, इसके मुकाबले का कोई नहीं था। और इसके मरने के बाद भी इसका अस्तित्व खत्म नहीं हुआ। इसकी आत्मा टोटल बीस उंगलियों में बंट गई और एक एक उंगली बहुत ज्यादा कर्स एनर्जी से भरी हुई है। और ऐसी ही एक उंगली को डब्बे में सील करके यूजी के स्कूल में रखा गया था।
और यहाँ पे megumi उसी बॉक्स को लेने आया है। यूजी बताता है कि उसको ये बॉक्स तो मिला था, पर उसने वो उंगली अपने दोस्तों को दे दी जो कि भूतिया एक्टिविटीज पे रिसर्च करते हैं, उसके क्लब वाले दोस्त, और वो शायद आज रात को ही उसको खोल के देखने वाले हैं। ये सुनते ही megumi के होश उड़ जाते हैं, क्योंकि अगर एक बार वो उंगली खुल गई तो आसपास के जो भी कर्स हैं वो भी अट्रैक्ट होके वहाँ पे आ जाएंगे, और अगर ऐसा होता है तो उसके दोस्त जिंदा नहीं बचने वाले। अब ये दोनों तुरंत ही स्कूल की ओर रवाना हो जाते हैं और इधर उसके दो बेवकूफ दोस्त सासाकी और युगीची उस कर्स्ड ऑब्जेक्ट को खोल लेते हैं और उसमें से इविल सकुना की फिंगर बाहर आती है और उस उंगली में इतनी ताकत थी कि वहाँ पे इतने कर्सेस आ गए कि वो कर्स्ड स्पिरिट्स अब उन पे अटैक करना स्टार्ट करती हैं। और इधर megumi को भी स्कूल में एंटर करते ही एक कर्स से सामना करना पड़ता है और वो अपनी कर्स टेक्निक का यूज करके दो डिवाइन डॉग्स को बुला लेता है। हर एक जुजुत्सु सॉर्सरर के पास अपनी यूनिक कर्स टेक्निक्स होती हैं और megumi की टेक्निक का नाम है टेन शैडोज और ये अपनी इस टेक्निक की मदद से दस तरह के शिकिगामी को समन कर सकता है। megumi के डॉग्स उसको प्रोटेक्शन देते हुए उसके लिए रास्ता बनाते हैं और यहाँ पे यूजी megumi के कहने पर बाहर ही खड़ा था क्योंकि अंदर जाना खतरे से खाली नहीं है। लेकिन हमारे मेन कैरेक्टर यूजी को अपने दादाजी की बात याद आती है और वो अपने दोस्तों की मदद करने के बारे में सोचता है और अंदर megumi को उसके दोस्त मिलते हैं जिनको एक कर्स्ड स्पिरिट निगलने की कोशिश कर रही थी और वो उंगली यानी कर्स्ड ऑब्जेक्ट भी उन्हीं के पास था। megumi समझ जाता है कि अब बात हाथ से निकल चुकी है, बहुत देरी हो चुकी है, लेकिन तभी कांच तोड़ के यूजी अंदर आता है और अपनी सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ से उन कर्सेस को मार के अपने दोस्तों को बचा लेता है। दोस्तों ये जो yuji itadori है इसके अंदर आम लोगों के मुकाबले ज्यादा ताकत है और अपनी जिंदगी में पहली बार यूजी का किसी स्पिरिट से सामना हुआ था और इसने पहली बार ही किसी स्पिरिट को देखा भी था। यूजी उस फिंगर्स के बारे में पूछता है जिस पर megumi बताता है वो कर्स्ड एनर्जीज इस उंगली की तरफ इसीलिए आ रही थी क्योंकि अगर एक बार वो इसको खा लेती है तो उनको बहुत ताकत मिलेगी। तभी अचानक से इनके ऊपर एक बहुत बड़ा कर्स अटैक कर देता है, ये सबसे बड़ा था और इससे लड़ने में तो megumi की हालत भी खराब हो जाती है और वो कर्स megumi को मार ही देता, इससे पहले ही यूजी इस फाइट में कूद पड़ता है और वो इस कर्स्ड स्पिरिट से लड़ने लगता है। यूजी के अंदर कमाल की ताकत थी, लेकिन भला बिना किसी कर्स टेक्निक से ये कर्स से कैसे जीत पाएगा और इसीलिए जब ये कर्स इसको निगलने वाला था तो कोई रास्ता ना बचने पर यूजी सकुना की उंगलियों को निगलने का फैसला करता है जिससे उसकी ताकत बढ़ जाए। पर वो तो इस बात से बेखबर था कि ये फिंगर, ये कर्स एनर्जी इंसानों के लिए जहर है। यूजी उस उंगली को खा लेता है जिससे उसके अंदर बहुत ताकत आ जाती है, इतनी ताकत कि वो उस ताकत से एक ही झटके में उस कर्स्ड स्पिरिट को खत्म कर देता है। megumi को लगा था कि अब यूजी नहीं बचने वाला, ये मर जाएगा, पर तभी उसके अंदर सकुना की आत्मा आ जाती है और उसके पास अब चार आंखें थी और ये काफी रेयर है। सकुना यूजी की बॉडी में आके राहत की सांस ले रहा होता है और खुश होते हुए कहता है इस बार मैं इंसानियत का नामो निशान मिटा दूंगा। लेकिन तभी ना जाने कैसे यूजी अपनी बॉडी पे कंट्रोल पा लेता है और यूजी की इस will power को देख के सकुना भी हैरान था लेकिन megumi अब सकुना को ऐसे ही नहीं छोड़ सकता। वो डिसाइड करता है कि वो उसको मार देगा। फिर megumi अपने सबसे पावरफुल शिकिगामी को बुलाने लगता है, जिस पर उसका भी कोई कंट्रोल नहीं है। और ये तो इतना पावरफुल है कि ये ना सिर्फ यूजी बल्कि megumi को भी मार डालेगा। लेकिन megumi खुद को कुर्बान करने के लिए तैयार था। लेकिन तभी वहाँ एंट्री होती है उसके सेंसे सातोरू gojo की, और ये इस दुनिया का सबसे पावरफुल इंसान है क्योंकि उसके पास लिमिटलेस कर्स्ड एनर्जीज हैं। और gojo इस बात से हैरान था कि सकुना की उंगलियां खाने के बाद भी यूजी कैसे जिंदा है, और साथ ही वो अपने पूरे होशो हवास में भी है। और अब जुजुत्सु रूल्स के अकॉर्डिंग अगर कोई इंसान कर्स्ड ऑब्जेक्ट को खा लेता है तो उसे तुरंत मरना होगा। लेकिन gojo तो ये देखना चाहता था कि यूजी सकुना पे कंट्रोल कर सकता है कि नहीं, इसीलिए वो यूजी को सकुना के साथ स्विच करने को कहता है। वो कहता है बस दस सेकंड के लिए तुम इसको बाहर लाओ। इस बात में खतरा तो था, पर gojo कहता है चिंता मत करो, यहाँ पर वैसे भी मेरे से ज्यादा ताकतवर और कोई नहीं है। और इसके बाद सकुना gojo पे हमला कर देता है, लेकिन gojo तो अपने सुपर फास्ट स्पीड से उसके हर अटैक को डोज करे जा रहा था। और थोड़ी देर बाद ही यूजी बड़े आराम से अपनी बॉडी पे कंट्रोल पा लेता है और इसके बाद gojo उसे बेहोश कर देता है और megumi को कहता है कि इसमें तो सकुना तक को कंट्रोल करने की ताकत है और ये कोई आम बात नहीं है। और अगले सीन में हम जुजुत्सु हाई को देखते हैं, जो कि जुजुत्सु सॉर्सरर का स्कूल है और gojo ने भी यहीं से पढ़ाई की थी। और इस स्कूल को मैनेज करने वाले लोगों को हायर अप्स कहा जाता है और ये लोग ही यहाँ पे नियम का निर्माण करते हैं। और उनको जैसे ही यूजी के बारे में पता चला उन्होंने तुरंत उसे मारने का ऑर्डर दे दिया। लेकिन यहाँ पे gojo ने रिक्वेस्ट करके उसकी मौत को टाल दिया है, क्योंकि gojo के पास उससे अलग और बेहतर आइडिया है। वो ये कि अगर वो यूजी को सारी उंगलियां खिला दे और फिर मार दे तो ऐसा करने से पूरी तरह से सकुना खत्म हो जाएगा, क्योंकि वैसे भी इन उंगलियों को तो तबाह किया ही नहीं जा सकता। और अब यहाँ पे यूजी के सामने दो रास्ते हैं, पहला या तो वो अभी मर जाए या दूसरा वो सकुना के साथ मरे। और यूजी gojo के प्लान को एक्सेप्ट करता है क्योंकि इससे लोगों की मदद होगी, जैसा कि उसके दादाजी ने भी कहा था कि तुम लोगों की मदद करना। और इस दुनिया में वही इकलौता ऐसा इंसान है जो कि सकुना का वैसल बन सकता है और अगर वो समाज सेवा के ऐसे मौके को ठुकरा देता है तो उसे बहुत पछतावा होगा। तो इसीलिए अब वो सकुना की दूसरी उंगली भी खा लेता है। और अब यूजी के एडमिशन के लिए वो जुजुत्सु स्कूल जाते हैं, जहाँ पर उसका इंटरव्यू प्रिंसिपल यागा लेते हैं और इंटरव्यू में पास होने के बाद उसे एडमिशन मिल जाता है। इस क्लास में सिर्फ तीन लोग थे, दूसरा megumi और तीसरी nobara. nobara कोई पिछड़े गांव से आई है और टोक्यो जैसे इतने बड़े शहर में आना तो उसके लिए कोई सपने जैसा है। अब gojo nobara और megumi का टेस्ट करने के लिए उन्हें किसी भूतिया बिल्डिंग में ले जाता है और हमारा यूजी भी इन्हीं की टीम में था। अंदर जाने पर यूजी और nobara अलग हो जाते हैं क्योंकि इन दोनों में बिल्कुल नहीं बन रही थी और इसके अंदर एक कर्स भी था।
यूजी अपनी सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ और एक टूल की मदद से एक कर्स को आराम से हरा देता है। कर्स्ड टूल, ये कुछ ऐसे हथियार होते हैं जिनका इस्तेमाल कोई भी करके किसी भी कर्स को हरा सकता है, मार सकता है। और nobara के पास भी ऐसा ही एक कर्स टूल था, ये हैमर जैसा, जिससे वो एक डमी कर्स को मार देती है और फोर्थ फ्लोर पे उसको एक लो लेवल की स्पिरिट मिलती है और उसने एक छोटे से बच्चे को अपना होस्टेज बनाया हुआ था। अब दोस्तों शहर में गांव के मुकाबले कर्स एनर्जी ज्यादा होती है, तो इसलिए यहाँ के कर्स भी कुछ ज्यादा ही इंटेलिजेंट हैं। और ये कर्स जो था इसको ये पता था कि nobara को तो नहीं हरा सकता, इसीलिए इसने इस छोटे से बच्चे को अपना होस्टेज बनाया और उस बच्चे को अपनी प्रोटेक्शन के लिए यूज करता है। तो उस बच्चे को बचाने के लिए nobara अपने हथियार डाल देती है। तभी वहाँ पे दीवार तोड़ के यूजी एंट्री मारता है। ये देख के स्पिरिट और nobara दोनों शॉक रहते हैं। यूजी उस बच्चे को बचाता है और nobara अपनी कर्स पावर का यूज करके उसको मार देती है। वो कर्स मर जाता है। इसके बाद nobara यूजी को thanks करती है। और हम nobara का थोड़ा पास्ट देखते हैं तो हमें पता चलता है जब nobara छोटी थी तो उसके गाँव में टोक्यो से एक फैमिली रहने आई थी, लेकिन वहाँ के रहने वाले लोग उनको बिल्कुल पसंद नहीं किया करते थे और इसीलिए मजबूरी वश उनको दोबारा टोक्यो में वापस लौटना पड़ा। और उसी फैमिली की एक लड़की से nobara की काफी अच्छी दोस्ती हो गई थी और तभी से ही nobara को अपने गांव से नफरत हो चुकी थी और टोक्यो आना उसके लिए एक सपने जैसा था। वो टोक्यो आना चाहती थी और इसीलिए वो यहाँ पे सॉर्सरर बन के आ गई। मतलब सोचो, टोक्यो घूमने के लिए उस लड़की ने अपनी जान दांव पे लगा दी, इसी सोच में कि शायद कभी उसकी मुलाकात उस लड़की से हो जाए। जुजुत्सु स्कूल का असिस्टेंट मैनेजर जिसका नाम है कियोटाका, यूजी, megumi और nobara को बहुत ही खतरनाक मिशन पे भेजता है और यहाँ पे इनका सामना एक स्पेशल ग्रेड कर्स से हो जाता है। सभी कर्सेस को ग्रेड्स में नापा जाता है। सबसे कमजोर स्पिरिट्स को ग्रेड फोर में रखा गया है और वहीं ग्रेड वन में सबसे पावरफुल वाले आते हैं। लेकिन कुछ कर्सेस तो इतने ताकतवर होते हैं कि उनकी ताकत को नापा ही नहीं जा सकता और उन्हें स्पेशल ग्रेड कर्स में रखा जाता है। और इस वाले कर्स ने तो सकुना की एक उंगली भी खाई हुई थी और इसीलिए बहुत ताकतवर था। इतना ताकतवर ये megumi के कर्स डिवाइन डॉग के टुकड़े कर देता है और ये यूजी का तो हाथ तक काट देता है। और इधर इनकी तीसरी मेंबर कुछ ऐसी जगह फंसी थी जहां पे इसके चारों ओर मास्क उड़ रहे थे। अब यहाँ पे megumi और यूजी दोनों ये बात समझ चुके थे कि उनके बस में नहीं है इसको हराना। तो यूजी सकुना से मदद मांगता है। सकुना कहता है कि अगर वो बाहर आया तो वो इसके दोस्तों को पहले मारेगा और इसीलिए यूजी megumi से रिक्वेस्ट करता है कि वो nobara को लेके यहाँ से चला जाए। उसकी बात को मानते हुए megumi उसको बचाने के लिए निकल जाता है और nobara उस कर्स को मार मार के परेशान हो गई थी। तभी megumi अपने एक शिकिगामी फ्रॉक को समन करके उसको बचा लेता है और यहाँ यूजी ने उस कर्स को हरा दिया था।
और इसके बाद अब ये वहां से बाहर आते हैं और यहाँ पे nobara को हॉस्पिटल ले जाया जाता है, लेकिन megumi यूजी के लिए यहीं रुकता है। बिल्डिंग के अंदर यूजी सकुना को अपनी बॉडी का कंट्रोल दे देता है, जिससे सकुना काफी आसानी से यूजी की बॉडी के अंदर से ही उस कर्स को काफी आसानी से मार देता है और उसके पास से अपनी एक उंगली भी प्राप्त कर लेता है। लेकिन अब यूजी पहले की तरह अपनी बॉडी पर वापस वैसे कंट्रोल नहीं पा पा रहा था, यानी कि अब सकुना जो चाहे वो कर सकता है, उसकी बॉडी तो सकुना के कंट्रोल में है। अब सकुना पहले तो अचानक से megumi के पास आ जाता है और अब सकुना यूजी की बॉडी से उसका दिल बाहर निकाल लेता है। अब ऐसे में अगर यूजी को होश भी आ जाता है, वो अपनी बॉडी पे कंट्रोल भी पा लेता है, तो उसके पास उसका दिल ही नहीं रहेगा, तो वो तो वैसे ही मर जाएगा। और अब सकुना यहाँ पे अपनी एक और उंगली खा लेता है और अब तो इसकी पावर और भी बढ़ चुकी थी। और यूजी का जो कटा हुआ हाथ था इसको सकुना अपनी रिवर्स कर्स टेक्निक से ठीक कर देता है। और अब यहाँ पे सकुना और megumi के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है और इस फाइट की वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दे रखा है और अभी आपको आई बटन में भी दिख रहा होगा। और इस फाइट में क्या होगा, आपको क्या लगता है, क्या megumi इतनी आसानी से जीतने वाला है? यहाँ पे सकुना megumi की हालत खराब कर देता है। megumi अपने स्नेक शिकिगामी को समन करता है, लेकिन सकुना तो उसको बीच से ही फाड़ देता है। उसका एक शिकिगामी भी चला गया और वो अब उसको कभी यूज नहीं कर पाएगा। इस लड़ाई के दौरान सकुना उसकी कर्स टेक्निक से इम्प्रेस हो जाता है और कहता है कि उसकी दस स्पेशल शैडो टेक्निक्स में इतना दम था कि वो अकेले ही उस स्पेशल ग्रेड वाले कर्स को मार सकता था। अब megumi को एक बात तो पता थी कि वो उससे नहीं जीतने वाला, तो वो दोबारा अपने आप को कुर्बान करने के लिए तैयार था। वो दोबारा अपने सबसे पावरफुल शिकिगामी को बुलाने लगता है और ये शिकिगामी ना तो megumi को छोड़ेगा और ना ही सकुना को। megumi सकुना को बताता है कि उसने यूजी को इसीलिए बचाया था, उसके बचाने के पीछे की वजह यही थी कि वो लोगों को अपने सामने मरते हुए नहीं देख सकता था, वो लोगों की मदद करना चाहता था और इसीलिए वो अपने फैसले पर कभी भी नहीं पछताने वाला। और ये सारी बातें यूजी सुन लेता है और इन बातों का असर कुछ ऐसा होता है कि वो सकुना की बॉडी से अपने आप को छुड़ा लेता है और दोबारा अपनी बॉडी पे वापस कंट्रोल पा लेता है। लेकिन यूजी का दिल उसकी बॉडी से बाहर होने की वजह से वहीं पे यूजी की मौत हो जाती है। लेकिन आपको क्या लगता है, क्या इसी तरह मेन कैरेक्टर खत्म हो जाएगा? अगर अभी तक आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो लास्ट तक जरूर देखना। देखते हैं आखिर कहानी में आगे क्या क्या होता है। जिसके बाद हम टोक्यो में एक बंदे के साथ तीन कर्स्ड स्पिरिट्स को भी देखते हैं और ये सकुना की उंगलियों के बारे में बात कर रहे होते हैं। और ये एक कैफे में जाते हैं और इन लोगों का मकसद इस दुनिया पे राज करना था और अपने इस मकसद को अंजाम देने के लिए इनको दो काम करने थे। पहला, इनको अपने रास्ते से gojo को हटाना था और दूसरा सकुना को अपनी ओर करना था। और इधर दूसरी तरफ हम gojo को देखते हैं जो कि स्कूल के हॉस्पिटल में कियोटाका से मिलता है। और यहाँ पे gojo बहुत गुस्से में था क्योंकि फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स को स्पेशल ग्रेड से लड़ने भेजना ये कोई छोटी बात नहीं थी। असल में ये उनके हायर अप्स की चाल थी ताकि वो यूजी को मार सकें और इसीलिए gojo को इतना ज्यादा गुस्सा आ रहा था और इसीलिए gojo अपने हायर अप्स को ही मारने का सोचने लगता है।
लेकिन यूजी पूरी तरह से नहीं मरा था। हर सॉर्सरर के माइंड में इन्नेट डोमेन नाम करके एक जगह होती है। तो अब यूजी की सोल सकुना के इन्नेट डोमेन में आ जाती है ताकि मरने से पहले वो सकुना से थोड़ी बातचीत कर सके। और यहाँ पे अब यूजी और सकुना की फाइट होती है और यहाँ पे सकुना की जीत होती है। तो सकुना यूजी के सामने एक डील करता है जिसमें वो यूजी के हार्ट को हील करके उसे वापस से जिंदा कर देगा, लेकिन इसके बदले में दो कंडीशंस हैं। पहले कंडीशन ये कि वो जब भी चाहेगा तब यूजी की बॉडी पे कंट्रोल ले सकता है और टाइम लिमिट होगी सिर्फ एक मिनट और उसे एक्सटेंशन वर्ड बोलना होगा। और दूसरी बात, यूजी को ऐसा कुछ याद नहीं रहेगा कि उनके बीच ऐसी कोई डील भी हुई थी। और यहाँ पे यूजी इस डील को मान जाता है, लेकिन एक शर्त पे कि वो इन साठ सेकंड में किसी भी इंसान को हार्म नहीं करेगा। और सकुना को भी इससे कोई दिक्कत नहीं थी। तो अब वो दोनों आपस में एक बाइंडिंग वाउ लेते हैं और ये एक कॉन्ट्रैक्ट की तरह है और जिसे इन दोनों में से कोई भी नहीं तोड़ सकता। फिर हम हॉस्पिटल का सीन देखते हैं जहाँ पे कियोटाका gojo से पूछता है कि वो टीचर क्यों बन गया। gojo उसको समझाते हुए कहता है कि जुजुत्सु वर्ल्ड में करप्शन काफी ज्यादा है और रिजल्ट में हम यूजी का डेथ को देख सकते हैं। वो सारे हायर अप्स को तो मार सकता है लेकिन उससे कुछ फायदा नहीं होने वाला, क्योंकि ऐसा करने पे उनकी जगह कोई और आ जाएगा और मुझको फॉलो करने वाला भी कोई नहीं रहेगा। और इसी वजह से मैं फ्यूचर में होने वाले जुजुत्सु सॉर्सरर्स को टीच करना चाहता हूँ ताकि वो सही रास्ते पे चले। इसके बाद डॉक्टर सोको यूजी का पोस्टमार्टम करने ही वाली थी, तभी यूजी अचानक से उठ के बैठ जाता है और gojo उसको देख के खुश हो जाता है। ये दोनों आपस में बातचीत करने लगते हैं और gojo डॉक्टर को ये बात किसी को बताने से मना कर देता है कि यूजी जिंदा है, क्योंकि अगर ये खबर हायरअप्स के पास तक गई तो वो उसको मारने की दोबारा कोशिश करेंगे और जब तक उनको ये बात पता चलेगी कि यूजी जिंदा है तब तक तो gojo उसको सही तरीके से ट्रेंड कर चुका होगा। इसके बाद gojo यूजी को एक खुफिया बेसमेंट के अंदर लाता है और वहाँ पर उसे कर्स्ड एनर्जी को कंट्रोल करने का तरीका बताता है। ये कर्स्ड एनर्जी ये लोगों के नेगेटिव इमोशंस की वजह से आती है, लेकिन जुजुत्सु सॉर्सरर्स इसको अपने हिसाब से कंट्रोल करना सीख लेते हैं। ये मैटर नहीं करता कि उस समय उनके इमोशंस चाहे जो हों। और इसके बाद gojo उसको काफी सारी मूवीज की सीडी देता है और साथ ही उसको एक डॉल भी देता है। अब यूजी के लिए चैलेंज ये था कि उसको अब मूवी देखते देखते उस डॉल के अंदर कॉन्स्टेंटली बिना रुके नेगेटिव एनर्जी फ्लो करवानी है और अगर ऐसा नहीं होता तो वो डॉल उसे पंच करेगी। अब सोचो मूवी देखते देखते कोई ऐसा सीन आ गया जिससे वो एक्साइटेड हो जाता है या फिर कोई डरावना सीन, तो ऐसे में उसका ध्यान भटक सकता है, तो उसी समय में उसको एक पंच लगेगा। और इसके बाद अब gojo प्रिंसिपल से मीटिंग करने के लिए यहाँ से निकल जाता है, लेकिन आधे रास्ते में ही उसे महसूस हो जाता है कि कोई ना कोई तो उसका पीछा कर रहा है। तो gojo रास्ते में ही कार से उतर जाता है और कार को आगे भेज देता है। और फिर gojo कहता है यही सही समय है, हम अकेले हैं, आ जाओ। और तभी एक स्पेशल कर्स्ड स्पिरिट gojo पे हमला करती है और ये जोगो था और इसी को तो हमने कैफे में उस बंदे के साथ देखा था। और ये कर्स्ड स्पिरिट gojo पे वोल्केनो ब्लास्ट कर देता है और यहीं पे gojo को तो कुछ नहीं होता और gojo ने अपनी लाइफ में पहली बार ऐसा कर्स देखा है जो कि बिल्कुल सही तरीके से बोल सकता है और इसकी एनर्जी सकुना से भी ज्यादा है, मतलब पूरे सकुना से ताकतवर नहीं, उसकी दो चार उंगलियों के बराबर से ज्यादा ही मान लो। जोगो अपने सबसे पावरफुल अटैक्स gojo पे यूज करता है। उसको एक गलत फहमी थी कि वो मर गया और सोचता है कि उसकी जीत हुई, लेकिन gojo पीछे आता है और कहता है मैंने कहा था ना कि तुम्हें बेवकूफ बनाना बहुत आसान है, और उसको अपने पास बुलाता है और बताता है कि उन दोनों के बीच एक इन्फिनिटी है, मतलब gojo के पास एक इन्फिनिटी शील्ड है उसकी प्रोटेक्शन के लिए, जिससे वो बचा रहता है। और इसके बाद gojo अपना अटैक स्टार्ट करता है और कर्स का हाथ पकड़ के उसको बहुत ज्यादा मारता पीटता है। और फाइट में हम देखते हैं कि कर्स को gojo उठा के फेंक देता है और कर्स को ये बात पता चल चुकी थी कि अब वो gojo को कभी नहीं मार पाएगा। और यही बात तो उसको उसके साथी ने कही थी कि तुम आजमा के देख लो, लेकिन तुम उसको हरा नहीं पाओगे। तभी gojo उसी बेसमेंट में जाता है जहाँ पे यूजी ट्रेन हो रहा होता है। वो देखता है कि उसने इमोशंस को कंट्रोल करना सीख लिया है, तो अब वो यूजी को भी अपने साथ टेलीपोर्ट करता है क्योंकि वो उसे डोमेन एक्सपेंशन के बारे में सिखाना चाहता था। डोमेन एक्सपेंशन ये हम उस टेक्निक को कहते हैं जब कोई बहुत सारी कर्स्ड एनर्जी को यूज करके अपने इनर डोमेन को असली दुनिया में ले आता है और इससे होता है ये कि उनका दुश्मन इनर डोमेन में फंस जाता है और उस पर करने वाले सारे अटैक्स भी जाके लगते हैं। जोगो ये सोचता है कि अब तो gojo को हराना आसान होगा क्योंकि उसने लड़ाई में अब यूजी को भी शामिल कर लिया है, लेकिन gojo कहता है यो आई मो, मतलब कि तुम काफी ज्यादा कमजोर हो। इससे कर्स को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो एक वोल्केनो की तरफ फट जाता है। अब gojo को हराने के लिए कर्स के पास एक ही रास्ता बचा था, इसलिए वो अपना इनर डोमेन एक्सपेंशन कर देता है, जिसमें gojo और यूजी अब दोनों फंस चुके थे। gojo यूजी को बताता है कि डोमेन एक्सपेंशन के अंदर यूजर की ताकत काफी ज्यादा बढ़ जाती है और जो वो कर्स था उसको इस बात का यकीन था कि उसके डोमेन एक्सपेंशन के अंदर gojo की इन्फिनिटी शील्ड काम नहीं करेगी। और अब gojo यूजी को इनर डोमेन एक्सपेंशन के अंदर जीतने का सबसे आसान तरीका बताता है, वो ये कि वो अपना खुद का ही डोमेन बना ले और जिसका डोमेन ज्यादा ताकतवर होता है वो दूसरे के डोमेन को खत्म कर देता है। gojo अब अपने आंखों की पट्टी को हटाकर खुद का डोमेन एक्सपेंशन करता है और अब ये कर्स काफी आसानी से हार जाता है और gojo इसकी गर्दन उखाड़ के डोमेन से बाहर ले आता है। अब gojo यहाँ पे उसको चाहता तो बड़ी आसानी से मार सकता था, लेकिन वो ये जानना चाहता था कि इस कर्स को आखिर भेजा किसने है। तो दोस्तों अब हम जोगो के बाकी ग्रुप्स के बारे में भी जान लेते हैं, जिनमें है हनामी, जो कि लोगों के जंगल के लिए डर से पैदा हुआ है और इसकी टेक्निक में ये जंगल की चीजें जैसे फूल बनाता रहता है। और दूसरा मेंबर है डैगोन और ये लोगों के समुद्र के डर से पैदा हुआ है और इसका डोमेन एक्सपेंशन है बीच। और इसके बाद है महितो, और इनका ग्रुप लीडर है महितो, जो कि लोगों की आपस में नफरत की वजह से पैदा हुआ था। आखिरकार ये सारे कर्सिस लोगों के नेगेटिव इमोशंस की वजह से ही तो पैदा होते हैं और अपनी टेक्निक की मदद से ये लोगों की सोल को काफी खतरनाक तरीके से मैनिपुलेट कर सकता है। और इस टीम का आखिरी मेंबर है गेतो और ये एक इंसान है और ये एक जुजुत्सु सॉर्सरर है। और गेतो तो एक टाइम पे gojo का काफी बेस्ट फ्रेंड भी हुआ करता था। अगर सीजन वन के बाद आपको सीजन टू देखना हो तो सीजन टू की भी एक्सप्लेनेशन मैंने दे रखी है, पर एपिसोड वाइज। सीजन टू के एपिसोड वन के लिए लिंक आपको अभी आई बटन पे दिख रहा होगा और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, चेक जरूर करना। और अभी फिलहाल सबको लगता है कि gojo की मौत हो चुकी है और इधर दूर से ही गेतो और हनामी जोगो की फाइट देख रहे होते हैं और हनामी जोगो की मदद करने के लिए डिसाइड करता है। वो अपनी टेक्निक से वहाँ पे बड़ा सा फूलों का बगीचा बना देता है, जिससे यूजी और gojo दोनों ही डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। और इसी बीच मौका पाते ही जल्द से जल्द हनामी उसका सर उठा के ले जाता है। और अब ये लोग अपने इलाके में आते हैं जो कि एक इनर डोमेन है। और इन लोगों को एक बात तो समझ आ गई थी कि अपने आप से कभी भी gojo को नहीं हरा सकते। और गेतो तो पहले से ही इनको ये बात कह रहा था, लेकिन उसके पास एक प्लान था कि क्यों ना gojo को प्राइजन रेल में कैद कर दें, जो कि एक कर्स्ड ऑब्जेक्ट है जो कि अपने टारगेट को दूसरे डायमेंशन में ही कैद कर देता है। पर इसके लिए उनको इकतीस अक्टूबर तक वेट करना होगा। और इधर gojo इस बात से हैरान था कि आखिर ये कर्सिस एक दूसरे की मदद कैसे कर रहे हैं। फिर gojo यूजी से कहता है कि वो उसको काफी कड़ी ट्रेनिंग देगा जिससे वो आने वाले गुडविल इवेंट के लिए तैयार हो सके। पर gojo ने तो अभी तक इसको इस बारे में कुछ बताया ही नहीं था। कुछ महीने अब बीत जाते हैं, हम देखते हैं कि यूजी अब कर्स्ट एनर्जी को यूज करना सीख चुका था और अब उसका टेस्ट भी तो करना था। तो टेस्ट के लिए gojo यूजी को नानामी के साथ भेजता है। नानामी ग्रेड वन का सॉर्सरर है और वो कुछ उन गिने चुने लोगों में से है जिन पे gojo भरोसा कर सकता है, पर ये बंदा कभी किसी से सही तरीके से बात तक नहीं करता। अब ये दोनों एक क्राइम सीन को इन्वेस्टिगेट करने जाते हैं जहां पर सिनेमा हॉल के अंदर तीन स्टूडेंट्स का मर्डर कर दिया गया था। उनके शरीर काफी बुरी तरीके से तोड़े मरोड़े गए थे। मतलब समझे आप, इसके पीछे जरूर किसी कर्स्ड स्पिरिट का साया था। अब यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन के दौरान नानामी को दो चीजें पता चलती है। पहली कि यहाँ पे क्राइम के दौरान जुनपी नाम का एक विटनेस भी मौजूद था और दूसरा कि किलर्स ने जानबूझ के मर्डर्स की निशानी को छोड़ रखा था। शायद वो खुद ही चाहता था कि कोई ना कोई उसको ढूंढ ले। और उन क्लूज का पीछा करते करते नानामी एक सीवर तक पहुंचता है और वहां पे उसकी मुलाकात माहितो से होती है और इसी ने तो उन तीन बच्चों को मारा था। माहितो अपनी कर्स टेक्निक से लोगों पे एक्सपेरिमेंट करता रहता है और वो इंसानों के शरीर को अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ सकता है।
और नानामी को यहाँ पे पीछे बुलाने की भी वजह यही थी कि वो ये पता करना चाहता था कि क्या वो जुजुत्सु सॉर्सरर को भी ट्रांसफॉर्म कर सकता है या नहीं, क्योंकि बात ये है कि जिनको भी वो ट्रांसफॉर्म करता है वो ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रहते। और महितो की ये काबिलियत भी है कि वो अपने शरीर को भी चेंज कर सकता है। अब यहाँ पे इन दोनों में फाइट होती है और नानामी की ये स्पेशल एबिलिटी थी कि वो जल्द से जल्द अपने दुश्मन का वीक पॉइंट फाइंड करके उस पर अटैक कर सकता था। लेकिन इन दोनों की फाइट में तो कोई जीतता ही नहीं, क्योंकि महितो मलबे के अंदर दब जाता है और नानामी को वहां से भागना पड़ता है। और ठीक इसी समय पे यूजी को उस विटनेस से पूछताछ के लिए भेजा गया था और यहाँ पे उसे पता चलता है कि ये लड़का जुनपी भी कर्सिस को देख सकता है और सिनेमा हॉल में उन तीन लड़कों का मर्डर भी इसकी आंखों के सामने हुआ था। लेकिन जुनपी को इस बात का कोई अफसोस नहीं था और वो तीनों लड़के उसी के स्कूल में पढ़ा करते थे और उसे रोज बुली किया करते थे, उसे बहुत मारा पीटा करते थे। उन्होंने जुनपी की लाइफ बदतर कर दी थी। और मर्डर के बाद महितो की मुलाकात उसी लड़के से होती है क्योंकि वो उसके काम आ सकता है, क्योंकि असल में इनका गोल था सकुना को अपनी तरफ करना और इसीलिए महितो चाहता था कि जुनपी यूजी से दोस्ती कर ले और जब उनमें दोस्ती हो ही जाएगी तो वो आपस में बातचीत भी कर सकते हैं। और इसीलिए जब पूछताछ के लिए यूजी जुनपी के पास आता है तो वो उसे दोस्ती कर लेता है। और भाई इन दोनों को मूवीज का काफी शौक था, जैसे आपको एनिमे का है, इसीलिए इन दोनों में काफी जल्दी दोस्ती हो जाती है। और इनमें इतनी अच्छी दोस्ती हो जाती है कि जुनपी की मॉम यूजी को डिनर के लिए इनवाइट करती है। और ये सारा मामला होते हुए दूर कहीं से गेतो देख रहा होता है और इसके बाद वो महितो के पास जाता है और ये बंदा मलबे के अंदर कुचले जाने के बाद भी जिंदा था। अब यहाँ पे वो और महितो एक खिचड़ी पकाते हैं कि वो कोई ऐसी सिचुएशन पैदा करेंगे कि मजबूरी में यूजी को सकुना को अपनी बॉडी का पूरा कंट्रोल देना पड़ेगा और इस एहसान के बदले सकुना तो जरूर उनके ग्रुप में शामिल हो ही जाएगा। लेकिन क्या आपको ऐसा लगता है कि सकुना ऐसा करेगा? अब अगले दिन वो यही करते हैं, जुनपी बुली पे अटैक कर देता है। यूजी यहाँ पे आके उसको समझाता है। जुनपी को इस बात का एहसास होता है कि असल में वो गलत कर रहा था। तभी महितो यहाँ पे आके उस लड़के को भद्दे से जीव में परिवर्तित कर देता है और ये सब उसके दोस्त यूजी के आंखों के सामने हो रहा था। और यूजी बेबस था, वो अपने दोस्त को नॉर्मल फॉर्म में नहीं ला सकता था। वो सकुना से मदद मांगता है और बदले में वो सकुना को अपनी बॉडी का पूरा कंट्रोल दे देगा। यहाँ पे सब कुछ महितो के प्लान के अकॉर्डिंग हो रहा था, लेकिन सकुना यहाँ पे इस डील को इनकार कर देता है, क्योंकि इसका पहला रीजन तो ये था कि सकुना को यूजी को ऐसे तड़पते हुए देखने में ज्यादा मजा आ रहा था और दूसरा रीजन ये है कि उन्होंने तो पहले ही एक डील कर रखी है जिससे सकुना की तो मन मर्जी है, जब चाहे तब वो बाहर आ सकता है, पर यहाँ पे यूजी को थोड़ी ना वो डील याद होगी। और तीसरा रीजन ये है कि सकुना को भी नहीं मालूम कि क्या वो अपने रिवर्स कर्स टेक्निक से जुनपी को ठीक कर भी पाएगा या नहीं, क्योंकि महितो ने तो उसकी सोल को ही डिफॉर्म कर दिया था और यही कारण था जिसकी वजह से सकुना यूजी की हेल्प नहीं करता।
और इसी कारण से जुनपी की वहीं पे मौत हो जाती है, वो वहीं पे दम तोड़ देता है। और ऐसे अपने दोस्त को अपनी आंखों के सामने मरते देख यूजी को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और अब उसको महितो से बदला लेना था। तो अब उन दोनों में बड़ी खतरनाक वाली फाइट होने लगती है और इनकी फाइट में हमें दो चीजें पता चलती है। पहला कि यूजी के शरीर के अंदर दो सोल्स मौजूद हैं, तो महितो की टेक्निक का उसके ऊपर कोई असर नहीं पड़ता और वो खुद महितो की सोल को ही चोट पहुंचा सकता है। और तभी फाइट में एंट्री होती है नानामी की। अब यूजी और नानामी ये दोनों महितो पे भारी पड़ रहे थे, इतना ज्यादा कि अब महितो तो बस मरने ही वाला था, लेकिन अपने सामने मौत को देखते हुए उसके अंदर एक पावर सी जग जाती है और अपनी जान बचाने की चाह में वो पहली बार अपना डोमेन एक्सपेंशन एक्टिवेट करता है। और इस बैरियर का ये फायदा था कि वो अंदर फंसे दुश्मन की सोल को ही डिस्ट्रॉय कर सकता है और वो अपने इस बैरियर में सिर्फ नानामी को ही फंसाता है, क्योंकि यूजी के अंदर तो दो सोल्स है तो पता नहीं इसके अंदर डोमेन का कुछ असर हो भी या नहीं। महितो नानामी को जान से मारने ही वाला था, लेकिन तभी ये देख के उसके होश उड़ जाते हैं कि उसका बैरियर तोड़ के यूजी अंदर आ चुका है। और इसी के साथ महितो के डोमेन का कांटेक्ट सकुना से हो जाता है। सकुना वो है जो कि सभी कर्सिस पे राज करता है, वो सभी श्रापों पे राज करने वाला है, वो किसी की नहीं सुनता, वो कभी किसी की नहीं सुनता, वो हमेशा वो ही करता है जो उसके मन में आता है। तो सकुना को ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आती कि उसने उसकी बिना परमिशन के सकुना की सोल को छुआ, और सकुना को खुद के और megumi के अलावा किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता और इसीलिए सकुना महितो का डोमेन ही डिस्ट्रॉय कर देता है। अब महितो यहाँ पे बेबस लाचार था, वो कुछ नहीं कर सकता था, तो वो यहाँ से भागने का प्लान करता है और वो ऐसा ही करता है, वो वहाँ से भागता है। नानामी उसको पकड़ने की कोशिश तो करता है लेकिन वो नाकाम रहता है। और दूसरी तरफ सीन में हम देखते हैं कि nobara और megumi स्कूल के गुडविल इवेंट की तैयारी में लगे थे। हर साल टोक्यो और क्योटो स्कूल के बीच में फ्रेंडली कंपटीशन होता है और अब इस इवेंट का समय नजदीक आ चुका था। टोक्यो टीम में nobara और megumi के अलावा तीन और स्टूडेंट्स हैं और ये सेकेंड ईयर्स हैं। इनमें इस लड़की का नाम है माकी जेनिन और ये एक जेनिन ब्लड लाइन की मेंबर है और इसको इसके फैमिली वाले फेलियर मानते हैं क्योंकि ये हेवनली रेस्ट्रिक्शन के साथ पैदा हुई थी, यानी कि माकी के अंदर कोई भी कर्स्ड एनर्जी नहीं है, लेकिन इसके बदले में उसको सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ मिली हुई है, बिल्कुल यूजी के लेवल की। वैसे तो इसके क्लैन का इस दुनिया में काफी ऊंचा ओहदा है और इसको कर्सिस को देखने के लिए चश्मे पहनने पड़ते हैं और इसके सॉर्सरर बनने के पीछे की वजह यह है कि अपनी फैमिली को गलत साबित कर सके कि वो कोई फेलियर नहीं है। और अगला स्टूडेंट है ये पांडा और ये एक कर्स्ड कॉप्स है। कर्स्ड कॉप्स ये हम उस ऑब्जेक्ट को कहते हैं जिसमें कर्स्ड एनर्जी डाल के उसको जिंदा किया जाता है, लेकिन ये कर्स्ड ऑब्जेक्ट तब तक ही जिंदा रहते हैं जब तक इनको बाहर से कर्स्ड एनर्जी लगातार मिलती रहे। लेकिन यहाँ पे इस गोलू मोलू से पांडा की बात अलग है क्योंकि ये तो अपने अंदर ही कर्स्ड एनर्जी को जनरेट कर सकता है और इंसान भी ऐसा ही करते हैं, उनके अंदर भी ऐसा ही होता है। और इस पांडा को प्रिंसिपल यागा ने बनाया था। और ये स्टूडेंट है टोगे और इसकी टेक्निक है कर्स्ड स्पीच।
जो कि अपनी आवाज से ही अटैक कर सकता है और ये सिर्फ राइस बॉल के इंग्रेडिएंट्स में ही बात करता है, क्योंकि अगर ये आम लोगों की तरह बात करे तो इससे उसके दोस्तों को भी चोट लग सकती है। और ये सब है इनके स्टूडेंट्स जो कि हैं क्योटो स्कूल से। यहाँ पे इस लड़की का नाम है माई जेनिन और पता है ये माकी की जुड़वा बहन है और इन दोनों में तो हमेशा अनबन रहती ही है। और दूसरा स्टूडेंट है टोडो और ये क्योटो का सबसे ताकतवर स्टूडेंट है और लड़ाई करना ही इसकी हॉबी है। पहली मुलाकात में ही इसने megumi से पूछा था कि उसको किस तरह की लड़कियां पसंद हैं और megumi का जवाब पसंद आने पर उसने उसकी धुलाई कर दी थी। और इनकी ओपोनेंट टीम का अगला मेंबर है मेकामारू और ये एक रोबोट है और इस रोबोट को एक जिंदा इंसान कंट्रोल करता है और ये भी माकी की तरह हेवनली रेस्ट्रिक्शन में पैदा हुआ था। अपने शरीर से तो ये काफी कमजोर है लेकिन अपनी कर्स एनर्जी से काफी दूर तक के पपेट्स को कंट्रोल कर सकता है। और ये बाकी के स्टूडेंट्स हैं कैमो, मीवा और मोमो और ये सभी यहाँ पे मैच में अपने लीडर लोरी के साथ आए हैं। अब gojo यहाँ पे एक डिब्बा लेके आता है और काफी ड्रामा करते हुए ये रिवील करता है कि यूजी अभी जिंदा है और इन लोगों के लिए तो यूजी दो महीने पहले ही मर गया था और उसके मरने का शोक वोक भी मना लिया था बहुत ज्यादा। तो अब उसको जिंदा देख के क्या रिएक्शन दे ये उनको समझ नहीं आ रहा था, पर अपनी टीम का मेंबर होने के नाते और अपना दोस्त होने के नाते अंदर से वो बहुत ज्यादा खुश थे। और यूजी को तो ये देखकर बहुत ज्यादा बुरा लगता है कि उसके लौटने पर कोई भी खुशी नहीं था, खास करे पीछे वाला बुढ़ा जिसका नाम है गाकू कांजी जो कि क्योटो स्कूल का प्रिंसिपल है और ये उन हायरअप्स में से था जिन्होंने यूजी को मरवाने का प्लान बनवाया था। और जब उसे इस बात का पता चलता है कि अभी यूजी जिंदा है तो वो अपने स्टूडेंट्स के साथ मीटिंग करता है और उनको कहता है कि वो इवेंट के दौरान यूजी को जान से मार दें। ऐसा करने से सबको यही लगेगा कि ये बस एक एक्सीडेंट था। पहले दिन में एक टीम बैटल होगा जिसमें जो भी टीम सबसे पहले एक सेकंड ग्रेड के कर्स को मार देगी वो टीम ही विजेता होगी और साथ ही यहाँ पे लो लेवल वाले कर्सेस को भी छोड़ा जाएगा और ये लोग एक दूसरे के काम में दखल अंदाजी दे सकते हैं, बस किसी को जान से नहीं मारना। और जैसे ही बैटल शुरू होती है इन सबका रास्ता टोडो रोक लेता है, बाकी लोगों को रास्ता मिले सब आगे जा सके इसलिए सबसे पहले यूजी उस पर अटैक करता है। अब ये बंदा टोडो यूजी को मारने पीटने के बाद उसे वही सवाल पूछता है कि उसको किस तरह की लड़कियां पसंद हैं। यूजी उसे बताता है कि उसे बड़े एस वाली लंबी लड़कियां पसंद हैं, जैसे जेनिफर लॉरेंस। ये जवाब सुनते ही टोडो की आंखों से आंसू आ जाते हैं क्योंकि उन दोनों का टेस्ट बिल्कुल सेम था और इसीलिए उसी वक्त टोडो यूजी को अपना बेस्ट फ्रेंड मान लेता है। और अब प्लान के अकॉर्डिंग बाकी ओपोनेंट मेंबर्स भी यूजी को जान से मारने आते हैं, लेकिन यहाँ पर टोडो उन सबको भगा देता है क्योंकि वो अकेले ही यूजी से लड़ना चाहता था। और यूजी से लड़ते लड़ते उसके लिए उसकी आंखों में इज्जत और भी बढ़ जाती है और साथ ही वो तो यूजी को कर्स एनर्जी भी सही तरीके से यूज करना सिखाता है। और अगली तरफ पांडा और मेकामारू की लड़ाई होती है। मेकामारू को तो पांडा अपने गोरिल्ला मोड में आके बड़े आराम से हरा देता है। माकी मीवा को हरा देती है, nobara मोमो पे जीत हासिल करती है, माई nobara को हराती है और माई को फिर माकी हरा देती है। और megumi वो कैमो के साथ लड़ाई करता है। कैमो जो कि क्लैन का वारिस है, वो लड़ाई के दौरान बार बार उससे कहता है कि हम दोनों एक जैसे हैं। megumi जब ग्यारह साल का था उस टाइम पे उसके फादर गुमशुदा हो गए थे और तभी से ही gojo ने ही megumi का ख्याल रखा था, उसको पाला पोसा था। और megumi के फादर वो जेनिन क्लैन से बिलोंग करते थे, मतलब कि megumi भी जेनिन क्लैन का मेंबर है। megumi अपने ओपोनेंट यानी इसको हराने के लिए अपने एलिफेंट और ईगल इन दोनों शिकिगामी का यूज करता है, लेकिन इन दोनों की लड़ाई हो ही रही होती है तभी इनके ऊपर कोई दूसरा कर्स अटैक कर देता है। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि महितो भी यहाँ पे घुसपैठ कर बैठा था इसी स्कूल में। उन्हें इस बात का अंदाजा हो गया था कि सकुना बहुत ज्यादा घमंडी और पावरफुल है, भले ही वो उनकी टीम ज्वाइन करे या ना करे, लेकिन वो उसको जिंदा करना चाहते थे क्योंकि उनके हिसाब से वो अकेला ही कर्सिस का साम्राज्य खड़ा कर सकता है। उसे यूं ही नहीं कर्सिस पे राज करने वाला कहते हैं। जुजुत्सु हाई इसी स्कूल में सकुना की छह उंगलियां छुपी हुई हैं और अभी तक हमने कहानी में देखा कि यूजी ने एक बार में एक ही उंगली खाई है, लेकिन छह उंगलियां एक बार में खाने के बाद शायद वो अपनी बॉडी से कंट्रोल खो बैठेगा। और गेतो का प्लान था कि वो किसी तरह स्कूल से छह उंगलियां चुरा ले और फिर इकतीस अक्टूबर को वो gojo को प्राइजन में बंद भी कर देंगे और सकुना को जिंदा भी। और स्कूल में एक हजार साल की सॉसरर भी है और वो ही जानते हैं कि सकुना की और उंगलियां और बाकी कर्स्ड ऑब्जेक्ट कहाँ पे रखे हुए हैं। लेकिन गेतो ने उसके बारे में भी प्लान कर लिया था। उसके पास पहले से ही एक उंगली थी जिसे उसने जुनपी के मॉम वाले क्राइम सीन की जगह पे छोड़ दिया था और स्कूल ने उस फिंगर को बाकी फिंगर्स के साथ रख दिया। लेकिन वो लोग इस बात से बेखबर थे कि गेतो ने उस फिंगर में एक ट्रैकर लगाया हुआ था जिसमें कर्स एनर्जी थी महितो की, मतलब कि महितो बड़े आराम से ये पता लगा सकता है कि वो कर्स एनर्जी कहाँ पर है। और अब बाकी सबका ध्यान भटकाने के लिए हनामी स्टूडेंट्स पे हमला कर देता है। megumi, केमो और इनुमाकी ये तीनों मिलकर भी हनामी का कुछ नहीं बिगाड़ पाते और इसके बाद इनकी मदद के लिए माकी भी आ जाती है और वो अपने साथ कुछ स्पेशल ग्रेड्स वाले टूल्स को भी लाई थी, पर तभी ये हनामी से तो नहीं जीत पा रहे थे। तब यहाँ पे टोडो और यूजी स्वैग वाली एंट्री करते हैं और यहीं पे रिवील होती है टोडो की कर्स टेक्निक। टोडो अपने हाथ से ताली बजाकर किसी को भी अपनी जगह स्विच कर सकता है, यूजी के साथ भी और हनामी के साथ भी। तो इसी टेक्निक का यूज करके यूजी और ये टोडो मिलके उसको बहुत ज्यादा कंफ्यूज कर देते हैं। हनामी का तो दिमाग खराब हो जाता है और वहाँ पे इसकी बहुत ज्यादा पिटाई होती है। और यूजी ने इसी बीच टोडो की मदद से ब्लैक फ्लैश वाला अटैक करना भी सीख लिया था और ये अटैक काफी कम सॉर्सरर कर पाते हैं और इससे फायदा होता है अटैक के पावर की डबल होने का। और अब मारपीट में हनामी की हालत इतनी बेकार हो गई थी कि अब वो अपना डोमेन एक्सपेंशन करने लगता है, लेकिन उससे पहले ही यहाँ पे gojo की एंट्री होती है। तो अब हम जानते हैं कि अब तक gojo कहाँ था। हमला करने से पहले इन कर्सिस ने बैटल अरीना के आसपास एक बैरियर भी बना दिया था और ये बैरियर कुछ इस तरह का था कि और लोगों को अंदर जाने की परमिशन देता था सिवाय gojo के। और इस बैरियर टेक्निक को हम कर्टेन के नाम से जानते हैं और हर एक बैरियर के अपने अपने अलग अलग नियम हो सकते हैं, जैसे कि इसका सिर्फ एक नियम है, gojo को बाहर रखना।
अंदर लोरी और गाकू कांजी जाते हैं, जहाँ पे उन्हें कर्स यूजर मिलता है। अब यहाँ पे गाकू कांजी अपना गिटार निकाल के उससे लड़ने लगता है और किसी कारण से वो बैरियर हट जाता है और अब gojo आसमान में उड़ के दोनों दुश्मनों को देखने लगता है। सबसे पहले तो वो उस कर्स यूजर के हाथ पैर तोड़ देता है ताकि वो बाद में उससे पूछताछ कर सके। और इसके बाद हनामी को मारने के लिए वो बहुत बड़ा सा लॉन्ग रेंज अटैक करता है और इस टेक्निक का नाम था होलो टेक्निक पर्पल। और ये अटैक इतना बड़ा था कि किसी को पता तक नहीं चला कि हनामी मारा गया या फिर भाग गया, आखिर उसका हुआ क्या, लेकिन असल में वो जिंदा बच निकला था। और इन्हीं सब के बीच मौका पाके महितो बीच में चोरी कर लेता है। उसने सकुना की छह की छह उंगलियां तो चुराई, साथ ही उसने तीन कर्स्ड पेंटिंग्स भी चुराई। अब इतना सब होने के बाद gojo को एक बात तो समझ आ गई थी कि इनके बीच कोई न कोई जासूस छुपा हुआ है और वो ही वो एक इंसान ही इन कर्सेस को सारी इन्फॉर्मेशन देने का काम कर रहा है। और इसी के बीच इनका गुडविल इवेंट भी लगभग कैंसिल ही होने वाला था, लेकिन सबको टोडो मना लेता है कि नहीं, सबको पार्टिसिपेट करना चाहिए और इसको कंटिन्यू रखना चाहिए। और अगले दिन ये सब मिलके बेसबॉल मैच करते हैं। ये आइडिया gojo का होता है और इसमें जीत यूजी की टीम की होती है। लेकिन हायरअप्स तो अभी भी यूजी की जान के पीछे पड़े थे, लेकिन प्रिंसिपल उनको कन्विंस कर लेता है कि वो अब यूजी का पीछा ना करें। यूजी एक टैलेंटेड पर्सन है और वो फ्यूचर में लोगों की मदद कर सकता है। अब लगभग कहानी में एक हफ्ते बीत जाते हैं और megumi, यूजी और nobara को एक नए मिशन पे भेजा जाता है। असल में हुआ ये था कि चार लोगों की बड़े रहस्यमय तरीके से मौत हो गई थी और ये चारों एक ही मिडिल स्कूल में क्लासमेट हुआ करते थे। जब ये चारों इस मिडिल स्कूल में इन्वेस्टिगेट करने जाते हैं तो इनको पता चलता है कि megumi भी असल में यहीं पे पढ़ा करता था और यहाँ पे ज्यादातर लोगों से अभी भी उसकी पहचान है। और स्कूल से ही इन्हें पता चलता है कि स्कूल के पास ही एक भूतिया ब्रिज है और अभी के बीस साल पहले यही चार स्टूडेंट्स वहाँ पे बेहोश पाए गए थे और होश आने पे उनको कुछ भी याद नहीं था कि असल में उनके साथ क्या हुआ और वो वहाँ पे कैसे पहुँचे। और अभी के बीस साल बाद इन्हीं चारों की मौत हो गई, मतलब कि जो लोग अभी के बीस साल पहले उस ब्रिज पे गए थे उनकी मौत अब हो रही है। और इनकी मुलाकात यहाँ पे megumi की पुरानी क्लासमेट फुजिनुमा भी मिलती है, जो कि उन्हें बताती है कि उस समय वो भी उस ब्रिज पे गई थी और उस समय उसके साथ megumi की सिस्टर भी थी और उसको कुछ अजीब सा महसूस हो रहा है लगभग पिछले हफ्ते से, मतलब कि बहुत जल्द megumi की बहन और ये लड़की उस कर्स के हाथों मारी जाएगी और इसीलिए ही megumi जल्द से जल्द उस कर्स को मारना चाहता था। और उसी रात को ये तीनों ब्रिज में आके बैरियर के अंदर एंटर करते हैं और वहां पे उनका सामना एक अजीब से मॉन्स्टर से होता है और ये यूजी और nobara को बैरियर से बाहर ले जाता है। और अब megumi megumi के सामने वो कर्स आता है और इसी को मारने के लिए वो यहाँ पे आए थे। और इस कर्स ने काफी समय पहले सकुना की एक उंगली को निगला था उस समय उसके फिंगर्स इतनी ज्यादा ताकतवर नहीं थी, लेकिन जब यूजी ने उसकी एक फिंगर को खाके सकुना की सोल को जगाया था तभी से उसकी बाकी फिंगर्स भी एक्टिवेट हो गई और इसलिए पहले तो ये शांत था, लेकिन अब जाके ये स्टूडेंट्स को मार रहा है। और ये स्पिरिट काफी ज्यादा ताकतवर है, इससे जीतना लगभग नामुमकिन सा है और इसीलिए megumi एक बार फिर से अपने आप को कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाता है। लेकिन तभी उसे सकुना और gojo की कही हुई बातें याद आ जाती है। सकुना उसने ये कहा था कि megumi के अंदर इतनी ताकत है कि वो एक स्पेशल ग्रेड कर्स को मार सकता है और gojo ने भी उसे ये बात समझाई थी कि उसको दूसरों की चिंता छोड़ के खुद की पावर पे ध्यान देना चाहिए, ऐसा करना बेहतर होगा। और इसीलिए इस फाइट में megumi अपनी पूरी जान लगा देता है और ये अपना डोमेन एक्सपेंशन करता है। और आपको पता है सिर्फ हाई लेवल के सॉर्सरर ही ऐसा कर सकते हैं और इसीलिए megumi का डोमेन कंप्लीट नहीं था। और इस डोमेन के अंदर megumi अपने और अपने शिकिगामी के क्लोन्स बना सकता है, जिससे कर्स काफी ज्यादा डिस्ट्रैक्ट होता है और उसे दिक्कत का सामना करना पड़ता है। और अंत में megumi का डिवाइन डॉग उस कर्स की जान ले लेता है और साथ ही वो उस कर्स के अंदर से सकुना की फिंगर्स को भी बाहर निकाल लेता है। मतलब कि अब उसकी बहन और उसकी क्लासमेट उनको अब इस कर्स से कोई खतरा नहीं है। लेकिन megumi की बहन पे पहले से ही एक और कर्स लगा हुआ था और इसी के कारण वह अभी कोमा में है। और कुछ ही दूरी पे यूजी और nobara उस मॉन्स्टर और उसके बड़े भाई से लड़ते हैं। बात करें अभी के लगभग डेढ़ सौ साल पहले की, तो एक बहुत ही इविल सॉर्सरर हुआ करता था और ये काफी ज्यादा घिनौने एक्सपेरिमेंट्स किया करता था। और ये अपने एक्सपेरिमेंट में कुछ ऐसा करता है कि कुछ नौ क्रिएचर्स पैदा करता है जिनके आधे शरीर तो इंसान के थे और आधे कर्स के, और इन्हें ही हम डेथ पेंटिंग के नाम से जानते हैं, जिन तीन पेंटिंग्स की चोरी हो चुकी है और ये सभी जुजुत्सु हाई में ही रखे हुए थे। लेकिन महितो ने इसमें से तीन को चुरा लिया था और गेतो की मदद से उन तीनों को नए शरीर में डाल दिया था। और ये तीनों एक दूसरे को भाई मानते हैं और इनको बस अपनी ही पड़ी हुई है, इनको इंसानों या कर्स इन सब से कोई मतलब नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी वो महितो की बात मान लेते हैं, क्योंकि जिस तरह की दुनिया का निर्माण महितो करना चाहता है उसमें ये शांति से रह पाएंगे। इसके बाद एजो और काजीजो को ब्रिज के पास सकुना के फिंगर्स को लेने के लिए भेजा गया था और वहीं पे उनका सामना यूजी और nobara से हो जाता है और ये दोनों किसी तरह nobara और यूजी के अंदर पॉइजन डाल लेते हैं और इस पॉइजन के इफेक्ट से उनका शरीर सड़ने लगेगा। लेकिन nobara अपनी रेजोनेंस टेक्निक से उनको भी सेम पेन फील करवाती है। और वहीं हमारे मेन कैरेक्टर यूजी पे तो किसी पॉइजन का असर ही नहीं होता, क्योंकि वो श्रापों पे राज करने वाले सकुना का वैसल है। काजीजू अपने भाई को मरता देख nobara के अंदर से पॉइजन को हटा देता है और इसके बाद जीत यूजी और nobara की होती है। ये दोनों मिलकर इन दोनों भाइयों को मार देते हैं और जब इन्हें मारने के बाद इनकी बॉडी गायब नहीं होती तो इनको पता चलता है कि असल में तो ये कोई कर्स थे ही नहीं, ये तो इंसानों की बॉडी थी और ये जिंदा थे।
इस बात से यूजी बहुत ज्यादा उदास हो जाता है क्योंकि उन्होंने दो जिंदा इंसानों को मार दिया। यूजी को लोगों की जिंदगी की अहमियत के बारे में पता है और उसने ये भी फैसला लिया था कि वो किसी की जान नहीं लेगा। और इधर बैठा था इनका तीसरा बड़ा भाई चोजो, और ये सेंस कर रहता है कि इसके दोनों भाइयों की मौत हो चुकी है और गेतो को भी अपने किसी आदमी से पता चल जाता है कि अब उन दोनों की मौत हो चुकी है और उन्हें nobara और यूजी ने मारा है। और अब यूजी और nobara दोबारा megumi के पास आते हैं। megumi यूजी को सकुना की फिंगर देता है, लेकिन सिर्फ उसको संभाल के रखने के लिए, खाने के लिए नहीं। लेकिन यूजी तो हाथ से ही उस उंगली को निगल जाता है। और आज इन तीनों ने ही एक एक स्पेशल ग्रेड कर्स को मारा था और ये कोई आम बात नहीं है, ये बड़ी बात है। कुछ दिनों तक लोगों में यही बातें फैली होती है। इस बात से gojo काफी ज्यादा खुश था, आखिरकार वो इनका सेंसे जो था। और इसके बाद टोडो यूजी, nobara और megumi के लिए रिकमेंडेशन यानी उनके लिए एक सिफारिश भी करता है कि उन्हें फर्स्ट ग्रेड में डाला जाए। और gojo अपनी एक पुरानी फ्रेंड मिमी उसको रिश्वत देता है, जिससे वो भी माकी और पांडा की सिफारिश करती है कि उन्हें भी फर्स्ट ग्रेड सॉर्सरर बना दिया जाए। और अब सीन में सेकंड ईयर के स्टूडेंट और भी कड़ी ट्रेनिंग करने लगते हैं। और अब देखा जाए तो वो जो चार लोग मरे थे उसका रीजन यूजी था। अगर वो सकुना की उंगलियां नहीं खाता तो ब्रिज वाला कर्स भी एक्टिवेट नहीं होता। लेकिन megumi और nobara ये बात डिसाइड करते हैं कि वो आपस में ये बात यूजी को नहीं बताएंगे, वरना वो इस सबका जिम्मेदार खुद को ही मानेगा। लेकिन सकुना की वजह से यूजी को ये बात पहले से ही पता थी, लेकिन वो ये बात megumi से छुपा के रखना चाहता था, वरना उसे फिर से पछतावा होगा यूजी की जान बचाने के लिए। और एपिसोड के आखिर में हम देखते हैं कि ये तीनों शॉपिंग करने के लिए निकलते हैं। तभी इनको gojo का कॉल आता है और ये इन तीनों को टॉप सीक्रेट मिशन में जाने के लिए बोलता है और ये तीनों इसके लिए तैयार थे। और इसी के साथ जुजुत्सु काइसेन का सीजन वन खत्म होता है और इसके बाद शुरू होता है जुजुत्सु काइसेन का सीजन टू। और इसके एपिसोड वन की एक्सप्लेनेशन मैंने चैनल पे अपलोड कर रखी है और ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स, कमेंट बॉक्स और आई बटन में भी मिल जाएगा और अभी एंड स्क्रीन में भी आपको दिख रहा होगा। तो आज का ये एनिमे एक्सप्लेनेशन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बता के जाना। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना और ऐसे ही और एनिमे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। और एनिमे अकेले देखने में क्या मजा, तो इसको अपने दोस्तों में भी जरूर शेयर कर देना। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।